नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर, जिस पर हम आपको बताते हैं किस तरह vashikaran की सहायता से आप किसी व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं, किस तरह ताउम्र के लिए उस व्यक्ति को अपना बना सकते हैं, किस तरह सारी ज़िंदगी के लिए उसे अपने आसपास रहने के लिए मजबूर कर सकते हैं। जी हाँ, किस तरह आप ये सब कर सकते हैं ये मैं आपको बताऊंगी। और दर्शकों, जो तरीका आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ना vashikaran का, उस तरीके में आपको कोई सामग्री नहीं चाहिए। सबसे बड़ी खासियत इस तरीके की ये है कि ये बिना किसी सामग्री के होता है। सिर्फ और सिर्फ एक मंत्र के माध्यम से आप किसी व्यक्ति का vashikaran कर सकते हैं। और ये vashikaran सिद्ध vashikaran होता है, प्रचंड vashikaran होता है। इसका जो मंत्र है इसे सबसे पहले आप स्वयं ही सिद्ध करेंगे, उसके बाद इसे vashikaran के तरीके में अपनाएंगे, तब जो vashikaran है वो आपका सिद्ध vashikaran होगा। सामने वाला जो व्यक्ति है वो पूर्णतः आपका हो जाएगा। तो आइए बताते हैं समय ना बर्बाद करते हुए कि आखिर आपको करना क्या है। जो मंत्र मैं आपको बताऊंगी उसका सबसे पहले घर पे बैठकर आपको 21 बार उच्चारण करना है। लेकिन उस उच्चारण से पहले एक बात का ध्यान रखिएगा कि जब आप उसका उच्चारण करेंगे उससे पहले आपको स्नान करना है, साफ सुथरे कपड़े पहनने हैं और आपको एक ऐसी जगह बैठना है जहां आसपास कोई ना हो। जी हाँ, जब आप एक ऐसी जगह बैठेंगे कि आपके आसपास कोई ना हो तो उस समय आप एकांत में होंगे और उस व्यक्ति का ध्यान कीजिए जिसे आप वश में करना चाहते हैं। तो अपने आप से जो मंत्र हम आपको बताएंगे उस मंत्र का जब आप 21 बार उच्चारण करेंगे तो वो मंत्र एक सिद्ध मंत्र बन जाएगा। उसके बाद जब आप उस व्यक्ति से मिले तो उसके सामने वो मंत्र आपको 3 बार बोल देना है। जी हाँ, ज़रूरी नहीं है कि उसका ध्यान उन पर जाए, बस जब आप बोल रहे हो तो आपके जो मुंह से आवाज़ निकल रही है, जो आपके मुंह से सांस निकलती है जिसे आप कहते हैं, वो उस तक पहुंचनी चाहिए। और जैसे ही वो उसके कान से टच करेगी वो व्यक्ति हमेशा के लिए आपका होकर रह जाएगा। जी हाँ, वो हमेशा के लिए सिर्फ और सिर्फ आपका ही हो जाएगा, आपसे बात करना चाहेगा, आपसे मिलना चाहेगा, अपना सारा वक्त सिर्फ आपके साथ ही गुजारना चाहेगा। तो आइए मैं बताती हूँ आपको कि वो सिद्ध मंत्र क्या है जिसके मात्र उच्चारण से ही कोई व्यक्ति आपके वश में हो जाता है। और वो मंत्र है ओम नमो इच्छा पूर्ति वश्यम करु स्वाहा। जी हाँ, और वो मंत्र है ओम नमो इच्छा पूर्ति वश्यम करु स्वाहा। इस मंत्र का उच्चारण जब आप अपने घर पे 21 बार करते हैं तो ये मंत्र सिद्ध मंत्र बन जाता है। उसके बाद जब आप उस व्यक्ति के पास जाते हैं तो 3 बार उसके कान में जब आप ये मंत्र फूंकते हैं तो वो व्यक्ति पूर्ण रूप से सिर्फ और सिर्फ आपका हो जाता है। तो अगर चाहते हैं ऐसा हो तो इस तरीके को सही तरीके से अपनाइएगा और इसके बारे में किसी से कोई जिक्र भी मत कीजिएगा। जी हाँ, क्योंकि vashikaran तभी होता है जब ये एकांत में होता है और बिना किसी को बताए होता है।
अगर आपने इसके बारे में किसी से बात कर ली या इसकी चर्चा किसी से कर ली, किसी को इस बारे में बता दिया, तो ये vashikaran नहीं होगा, ये सिद्ध नहीं होगा और इसका असर भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो इसलिए इस बात का ध्यान रखें। और जब आप मंत्र को अभिमंत्रित कर रहे हो उस समय भी आपको एकचित होकर बैठना है, किसी और के बारे में नहीं सोचना। आप क्या काम कर रहे थे या कुछ भी आप कर रहे थे, उन सब चीज़ों को अपने दिमाग से निकाल कर, अपने दिल से निकाल कर सिर्फ उस व्यक्ति के बारे में सोचना है कि आपको उस व्यक्ति को वश में करना है। जी हाँ, उसके बारे में सोचिए, उसकी बातों को सोचिए और फिर इस मंत्र का 21 बार उच्चारण कीजिए। जब आप इस मंत्र का 21 बार उच्चारण करेंगे तो उसके बाद ये मंत्र अभिमंत्रित मंत्र बन जाएगा। और इस अभिमंत्रित मंत्र को जब आप उस व्यक्ति के पास जाकर 3 बार बोलेंगे तो वो व्यक्ति पूर्णतः आपके वश में हो जाएगा। वो चाहेगा कि आप उसके हमेशा ही आसपास रहें। तो ऐसा चाहते हैं अगर आप, तो आपको क्या करना है, आपको मंत्र का उच्चारण करना है और उस व्यक्ति को अपने वश में करना है। और दर्शकों, कोई समस्या, कोई जानकारी है तो स्क्रीन पे जो नंबर दिखाया जा रहा है उस नंबर पे कॉल कीजिए, बात कीजिए ताकि आपकी समस्या का समाधान हो सके। आपकी जो समस्या है अगर आप हल नहीं कर पा रहे हैं, vashikaran करके थक गए हैं, लेकिन आपका vashikaran सार्थक नहीं होता, व्यक्ति आपके वश में नहीं होता, आप हताश हो चुके हैं, तो नंबर पे कॉल कीजिए, आपका vashikaran सार्थक होगा। आपके द्वारा किया गया vashikaran सार्थक होगा। कहाँ गलती हो रही है, कहाँ आप गलत कर रहे हैं, ये सारी जानकारी, सारी समस्याओं का हल आपको बताया जाएगा। तो फिलहाल दीजिए इजाज़त, फिर हाजिर होंगे और आपको बताएंगे कि किसी और तरीके से भी किस तरह vashikaran किया जाता है। नमस्कार, जय माता दी।